Welcome back to Nisha's Rainbow दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और आज मैं बना रही हूँ फिर कुछ नया सा अपने किचन में, वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और ये क्या है? शिमला मिर्च, सभी जानते हैं यार। और ये है टमाटर। तो आज मैं बना रही हूँ भरवा टमाटर और भरवा कैप्सिकम। उसको बनाने का तरीका मैं आपको बता रही हूँ। बनाती थी मैं इस चीज़ को पहले, लेकिन बहुत टाइम से नहीं बनाया है। तो चलिए आज अपनी यादों को भी ताज़ा करती हूँ आपके साथ और बनाती हूँ ये रेसिपी आपके साथ। तो फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसमें इंग्रेडिएंट्स क्या चाहिए हमें। यहाँ पे मैंने लिए थोड़ी सी अदरक, तीन मिर्ची है, थोड़े से क्लोव्स लिए हैं लहसुन के, और यहाँ पे लिया है एक प्याज। तो ये सारी चीज़ें तो मैं अपने मैनुअल चॉपर में चॉप करूँगी। इनको बारीक करना है और जो हम इसके लिए फिलिंग बना रहे हैं अपने शिमला मिर्च और टमाटर के लिए, उसमें भरने के लिए। तो ये देखिए, शिमला मिर्च को मैंने अंदर से खाली कर लिया है और इसी तरह से टमाटोज़ को भी। टमाटोज़ थोड़े से छोटे हैं और इनको खाली करने के बाद हम पलट कर रख देंगे इस तरह से, जिससे कि जितना भी जूस इसके अंदर है वो निकल जाए। तो और यहाँ पे ये देखिए, इसकी ग्रेवी बनानी है हमें। यहाँ पे मैंने एक प्याज लिया है, मिर्च है टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ी सी अदरक है और इसमें थोड़ा सा लहसुन डालूँगी और डालूँगी काजू। और टमाटर का ये जो मेरे पास ये निकल रहा है ना, इसका अंदर का फिलिंग जो होता है टमाटर का, वो मैं इसमें पीस लूँगी और जो फिलिंग बनाऊँगी मैं उसके लिए इसमें क्रश कर लूँगी और ये ग्रेवी के लिए है। तो फिलिंग में हम पनीर भी यूज़ करेंगे। पनीर ये दो दो सौ ग्राम के पैकेट्स हैं और यहाँ पे <coughs> मेरे पास चार आलू है बॉइल्ड, तो ये भी हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैं फ्रेंड्स आपको दिखा दे रही हूँ एक स्कूप करके, स्कूप आउट कर कर यहाँ से हम इसको काट लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे, और बड़ा इजीली इसको हम रिमूव कर देंगे। इसके जो जॉइंट्स हैं ना, बस वहीं पे हमें कट लगाना है छोटा सा, और इसको पकड़ के हमें निकाल लेना है धीरे से, लाइक दिस। और इसमें जो कुछ भी लगा हुआ है वो आप क्लीन कर दें, जिससे कि फिलिंग इसमें अच्छे से फिल कर सकें हम। बस ध्यान रखिएगा कि ये फटना नहीं चाहिए।
और यहाँ से आप चाहें तो इसको अगर आप शैलो फ्राई करेंगे तो यहाँ से चाहें तो इसको रिमूव करके इसका बेस बना सकते हैं। और अगर आपको डीप फ्राई करना है तो ये एज इट इज़ ही ठीक है। और टमाटर का देख लेते हैं हम। ये टमाटो लिया है, इसका ऊपर का हिस्सा मैंने निकाल दिया है। और इसको हम हल्की चाकू चला करके स्कूप आउट कर लेंगे इसको भी। ये देखिए। और इसको हम इस तरह से पलट के रख देंगे, जिससे कि इसका सारा जूस बाहर आ जाए।
यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने मैनुअल चॉपर में ही आलू, पनीर और प्याज, मिर्च, लहसुन और अदरक को अच्छे से बारीक कर लिया है। तो पहले तो इसमें मैंने प्याज, मिर्च, लहसुन, अदरक को बारीक किया था। फिर इसको अच्छे से मैश करने के लिए, क्योंकि ठंड है ना तो अभी हाथों पे बहुत ज़ोर नहीं पड़ रहा है तो मैंने इसमें आलू और पनीर को भी मिक्स कर दिया, उसी के साथ में चला दिया और ये बहुत अच्छे से हो गया। यहाँ पे थोड़ी सी सीजनिंग ऐड कर रही हूँ, मैंने डाली थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा आधा चम्मच लाल मिर्च है, आधा चम्मच ही मैंने इसमें काला नमक डाला है, आधा चम्मच ही अमचूर पाउडर डाला है और डेढ़ चम्मच मैंने इसमें चाट मसाला डाला है। यहाँ पे हरी धनिया ऐड करके और फिर मैं इसमें थोड़ा सा सादा नमक और ऐड करके इसको मिक्स करके बहुत अच्छे तरीके से इसको मिक्स करना है, जिससे कि इसका फ्लेवर हर जगह इवनली स्प्रेड हो जाए और जो भी आप बनाएँ उसमें। और यहाँ पर देखिए इसको हम इस फिल कर देंगे। आप इसको हाथ से भी भर सकते हैं और आप इसको चम्मच से भी भर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। पूरा अच्छे से फिल कर लीजिए, कहीं भी बिल्कुल जगह नहीं होनी चाहिए, बचा नहीं होना चाहिए।
ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने ले लिया है कॉर्नफ्लावर और इसको हम ये टेक्निक अपनाते हैं। देखिए ये है ना, और इसको हमें बस यहाँ पे सूखा कॉर्नफ्लावर हम इस पे लगा रहे हैं, क्योंकि हम इसको करेंगे डीप फ्राई। और इसको लगा देने से बिल्कुल भी ये फटना नहीं चाहिए, फटेगा नहीं। इसी तरह हम सारे ही कोट करके रख ले रहे हैं। और इधर हमारी कढ़ाई देखिए, कढ़ाई तैयार है। और इसको हमें तेज़ आंच पे फ्राई करना है। कढ़ाई में तुरंत डाल के और तुरंत निकाल लेना है। इसको हमें धीमी आंच पे नहीं करना है गाइस।
फ्रेंड्स, हमारे आँच इसका तेज ही होना चाहिए कढ़ाई का, और अगर हम इसको धीमी आँच पे करेंगे ना तो ये सारा का सारा ढंग से पकेगा भी नहीं और ये पूरा फैल जाएगा ऑयल के अंदर ही। तो आप देखिए, बस इसको तुरंत के तुरंत हमें निकाल लेना है। इसकी स्किन बस हल्की सी सॉफ्ट होनी चाहिए और इसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको करते समय भी बहुत एहतियात से काम करिएगा। काफ़ी दूर देखिए, मैं अभी कढ़ाई से खड़ी हुई थी, ये फट भी सकता है ना, इसलिए थोड़ा सा केयरफुल ज़रूर रहिए। और यहाँ मैंने अलग कढ़ाई में ग्रेवी बनाने के लिए ऑयल में थोड़ा सा जीरा डाला है और उसमें हल्दी, और अभी मैं इसमें प्याज, लहसुन, मिर्च, टमाटर और काजू का पेस्ट डाल रही हूँ, जिसको कि हमें भून लेना है। ग्रेवी इसकी थोड़ी सी हम थिक रखेंगे और मलाई का यूज़ मैं नहीं कर रही हूँ, तो मलाई आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं, ऑप्शनल है, मैं यहाँ पे यूज़ नहीं कर रही हूँ। और ग्रेवी में मैंने नमक डाल दिया है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, तो इसी तरीके से बनेगा। और लास्ट में इसमें मैं डालूँगी सोया चाप मसाला, मेरे पास है, छोटा पैकेट है, तो ये पूरा पैकेट ही डाल दे रही हूँ मैं इसमें, तो इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। और इसको हम अच्छे से मिक्स करके पूरी ग्रेवी हमारी अच्छे से तैयार हो जाएगी। मैंने बहुत ही कम ग्रेवी बनाई है क्योंकि हमें रोटी से ही इसको खाना था और चावल नहीं बनाया था मैंने, रात का टाइम है। तो यहाँ पे बस ये एक दो बॉयल आने चाहिए क्योंकि सारी चीज़ें ऑलरेडी पक चुकी हैं। और यहाँ पर जो टमाटर है ना वो आ, हम इसको पील आउट कर लेते हैं। ये देखिए इसकी स्किन आराम से निकल जा रही है, तो स्किन को हम रिमूव कर दे रहे हैं यहाँ से। और इसके बाद हम इनको सभी के पीसेस कर लेंगे, आपस में इनको बराबर से काट करके, और फिर ये ग्रेवी में डालने में भी आसान रहेंगी और सब सभी के लिए पूरी भी हो जाएगी। अदरवाइज़ ऐसे तो बहुत हैवी लगेगा ना, एक टमाटर उठाना, एक कैप्सिकम, तो इस तरह से इसको पीसेस में डाल दीजिए, ये देखने में भी अच्छा लगता है और बनेगा भी बहुत अच्छा। और ये देखिए मेरी ग्रेवी यहाँ तैयार है। तो थोड़ी सी ग्रेवी मैं पहले पॉट में पोर कर रही हूँ, आप देखिए। और इसके बाद फिर मैं इसमें अपनी ये जो भरवा मैंने शिमला मिर्च और टमाटर तैयार किया है वो इसमें डाल दूँगी। और प्रेजेंटेशन कर रही हूँ मैं। प्रेजेंटेशन आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं गाइस। मेरे यहाँ अब इसको देखने के बाद बच्चे बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं है, कहने बस फटाफट दे दो हमें खाना है। <laughs> तो अब मैं लगूँगी रोटियाँ बनाने में। और यहाँ पे बस थोड़ा सा ये प्लेट आपको तैयार करके दिखा रही हूँ मैं कि इस तरीके से लुक आएगा। आप अपने मेहमानों के लिए भी बनाइए और अगर आपको वाहवाही नहीं मिली, तारीफ़ें नहीं मिले तो आप बताइएगा मुझे। कोई भी ऐसा शख्स नहीं होगा जो कि आपकी तारीफ़ बिन, बिना किए टेबल से उठ जाएगा। रियली बहुत ही यमी, बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है गाइस, ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा इसको। तो फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर सकते हैं। और पहली बार है मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों, और बेल आइकन प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे कि मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आती रहे। Take care everyone, bye bye.
अबरू कैसा लगा?
ठीक है।
अपने हाथ से खा लेगा सोना बच्चा। अरे वाह क्या बात है। आज कैसा है?
परफेक्ट।
परफेक्ट, अच्छा लगा, पसंद आया?
यप बहुत टेस्टी है। Everyone should try.
सर जी बताएंगे?
बहुत टेस्टी है।
अच्छा लगा? गुड, थैंक यू।
बहुत टेस्टी।
आप ये क्या कर रहे हो?
टमाटर काट रहा हूँ।